कभी आपके साथ यह हुआ होगा कि आपने Facebook पे Link को Share कर दें मतलब आपने कोई photo डाली उसको गुरूपों में Share करते जा रहे है Share करते जा रहे है आपने 10, 20, 25, 30, 40, 50 गुरूपों में Share किया ठीक अगर कोई video डाली video को Share करते जा रहे है 50 गुरूप में Share किया तो Facebook को लगता कि Unusual Activity हो रही हमारे इस account में मतलब कुछ यहाँ पर गडबर है तो क्या करता आपके account को Suspend कर देता मतलब यहाँ पर account को Suspend कर देता तो उस account Suspend हो जाता है तो उसको login फिर से हमें कैसे यहाँ पर login करना होता चलिए हम यहाँ पर example आपको दिखाते हैं ऐसे आप समझ नहीं पाएंगे चलिए यहाँ पर दिखाता हूं मैं Screen recording मेरी चालू हो गई यहाँ पर मैंने अपना main account logout करता हूं जो मेरा main account था यहाँआँ पर देख सकते हां जिसक पर मैंने राजिस मारय वाले option पर click किया यहाँ पर मैंने password डौला हूं आप बिल्कुल आप यहां पढ़ सकते हैं हमारा मोबाइल यह है राजेस आपके एकाउंट को लॉग कर दिया गया है हमने आपको एकाउंट में आज समान एक्टिविटी देखी मतलब अन्यूजवल एक्टिविटी देखी है इसका मतलब यह भी हो सकता था कि किसी ने आपकी जानकारी बिना आपके एकाउंट का स्तेमाल किया है उसको यह अलगर्दम होता है वो कोई वहां पर लोग बैठे नहीं होते हैं कि आपको समझ रहे हैं उसके जो मसीनरी सिस्टम लगा होता है जैसे मसीनरी सिस्टम उसको लगता यहां पर अन्यूजवल एक्टिविटी हो अपरे लूग करने की तारिक बता रहा है आपके अकाउंट को उन्लोग करने के कुछ चरनल पूरे करने होगे अब होता क्या जब एकाउंट लोग हो जाता वहां पर नंबर भी अटाइज नहीं था, email ID भी अटाइज नहीं तो हम इस एकाउंट को उन्लोग कैसे करें सबसे बडी बात यहां विफज जाती है, तो हमें क्या करना है? सुरुवात करे वाले option पे click करना, जिसे हम सुरुवात करे वाले option पे click करेंगे, अपने account को कैसे unlock करें, आगे बढ़ेंगे, अपनी पहचान confirm कराएं, confirm करें कि आपका ही account है, तो इसके लिए में क्या करना हुआ अपनी पहचान confirm करे वाले option पर किलिक करेंगे Facebook पर आपको सुरच्छी तो आपको इस लाने से पहले हमें पक्का करना होगा कि आपका account क्योंकि वो समझ चुका किसी और का account है इसलिए आपकी safety के लिए इसमें Facebook की गलती नहीं है वो आपकी safety चाहता है तो आपकी ID एक photo हमें बेज़ कर साबित कर सकते हैं कि आपका account ही है तो हम जिस प्रकार की ID सेबकार करते हैं उसके बारे में जानें अगर आप जानना चाहते हैं इसपे click करके आप जान सकते हैं दन हमें क्या करना है आगे बढ़े वाले option पर click करना है इसपे आपको click करना है जिसे हम इसपे click करते हैं अब आपको email पता email address confirm डालना होगा email पता आपको वो डालना होगा जिससे आपने कभी भी कोई Facebook account नहीं बनाया वो आपको यहाँ पर डालना है अगर आपके पास नहीं तो एक आप नया account बना लीजे account बनाने बाद आपको क्या करना आगे बढ़े email डालेंगे email confirm करेंगे फिर से वह email ID डालेंगे देन हम क्या करेंगे आगे बढ़े वाले option पर click करेंगे passport, driving license, mobile से email ID से cover करना तो बहुत ही असान है passport, driving license, राष्टी ID card, वहाँ महतपूर, जहां देख सकते हैं वोटर ID card है, वो अप्लोड कर दी, परिवार का प्रमाण पत्र है, वो अप्लोड कर दी, वीज्जा है, राष्ट्यों card है, अप्रावसन, पंजी, करण card प्रया чान card है, कुछ भी यहां पर आपके पास है, तो आप upload करके यहां पर अपना account recover कर सकते हैं, अगर इसमें से कोई भी चीज नहीं है, आपके पास तो क्या करना है, मेरे पास इनमें से कोई भी अब आपको क्या करना है, submit करे वाले option पर किलिक करेंगे, चलिए हम पर submit कर देना है, जैसे हमने submit कर दिया है, आप देख सकते हैं, we have received your information, मैंने आपकी information प्राप्त कर ली है, आपनी ID photo upload करने के लिए आप धन्यवार, आम तोर पर हम ID का review 24 गंटों के अंदर करते हैं, जब हम अ आपको इस्तेमाल मतलब information जो भी होगा, मैं उस ID पर आपको भेज दूँगा, जो आपने mail ID डाली थी, अब आपको इस परकार से अपना जो account लॉक हो गया है, उसको record कर सकते हैं, यही एक last stage है, इसी तरह से recover किया जा सकता है, आसा करता दोस्तों आपने समझ गया होंगे, आ अगर लॉक कर दियागा, इसको unlock कैसे करेंगे, अगर वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को like करके, चैनल को subscribe करना है, बेल आइकोन को press करना, ताकि आने वाली वीडियो का जो notification होता है, उस सबसे पहले आपको मिल से गए, मिलता है नेस्ट वीडियो में नई जानकाई साथ तब तक लिस्तों, जै हिंद, जै भारत, बाई बाई, लवीवाल, फ्रेंड